गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। अब तक हम डिस्कस कर चुके थे सोलेनेसी वेजिटेबल्स की, जो सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुप है वेजिटेबल के अंदर, और आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेकंड इंपॉर्टेंट वेजिटेबल ग्रुप्स यानी cole crops की। cole crops को आप कूल सीजन क्रॉप्स भी बोल देते हैं, लेकिन इस बात का मतलब ये नहीं होगा कि जो कोल वर्ड है वो कूल से आया हुआ, ऐसा नहीं है। देखिए, जो कोल वर्ड है वो लेटिन लैंग्वेज के एक वर्ड से आया हुआ है, जो वर्ड है आपका caulis, C A U I C A U L I S, caulis. Caulis एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है स्टेम या स्टॉक। तो जो कोलियस वर्ड है वो लैटिन लैंग्वेज का वर्ड है जिसका मीन्स है स्टेम या स्टॉक, है ना। तो इससे ये क्या है, cole crops आया हुआ है, इसलिए cole crops को आप कूल क्रॉप्स बोल सकते हैं, लेकिन ये नहीं बोल सकते हैं कि जो कोल वर्ड है वो कूल सीजन से आया हुआ है। Cole crops cool season crop है क्योंकि मोस्ट ऑफ अपने इसे टेम्परेट रीजन में या रबी के सीजन में लगाते हैं, यानी विंटर सीजन के अंदर इसे लगाया जाता है। अब बात है कि इस कोलियस से क्यों आया। जैसे कि आपको पता है कि जितने भी आ, आज के टाइम, प्रेजेंट टाइम आप cole crops लगा रहे हैं, चाहे वो कॉलीफ्लावर यानी फूल गोभी है, कैबेज यानी पत्ता गोभी है, कोलारबी जिसको आप नोल खोल या गांठ गोभी बोल देते हैं, उसके अलावा ब्रोकली है या फिर ब्रूसलस स्प्राउट है जिसको आप मिनी कैबेज के नाम से जानते हैं, या ये केल है। ये सारे के सारे वाइल्ड मस्टर्ड यानी ब्रेसिका ओलेरेसिया वेराइटीज सिल्वेस्ट्रीज से आए हुए हैं। मतलब इन सब का जो सिलेक्शन हुआ है या ओरिजिन हुआ है या मॉडिफिकेशन हुआ है वो ब्रेसिका ओलेरेसिया वेराइटी सिल्वेस्ट्रीज से ही हुआ है। ब्रेसिका ओलेरेसिया वेराइटी सिल्वेस्ट्रीज जो आज की cole crops है उनका एंसेस्टर है यानी पूर्वज है। अब देखो हुआ क्या, ब्रेसिका ओलेरेसिया वेराइटी सिल्वेस्ट्रीज जो वाइल्ड मस्टर्ड है उसका जो फ्लावर का क्लस्टर है, फूलों का गुच्छा है, उसके सिलेक्शन से तो बना है या उसके मॉडिफिकेशन से तो बना है कॉलीफ्लावर। और कॉलीफ्लावर में ये जो पार्ट होता है इसको आप क्या बोलते हैं, आ, कौन सा पार्ट बोलते हैं, कर्ड बोलते हैं। तो कॉलीफ्लावर में एडिबल पार्ट कौन सा होता है, कर्ड होता है, ठीक है। अब हम बात करें जो वाइल्ड मस्टर्ड है उसका जो एपिकल बड है या टर्मिनल बड है उससे क्या बना हुआ है, कैबेज बना हुआ है। जो एपिकल बड है या टर्मिनल बड है इससे क्या बना हुआ है, कैबेज बना हुआ है, इसके सिलेक्शन से बना है। उसके बाद हम बात करें नोल खोल जिसको आप कोलारबी भी बोलते हैं, तो ये वाइल्ड मस्टर्ड के स्टेम के सिलेक्शन से बना हुआ है या स्टेम के मॉडिफिकेशन से बना हुआ है कोलारबी जिसको आप नोल खोल बोलते हैं। उसके बाद अपने बात करें जो ब्रोकली है आज के टाइम काफी पॉपुलर होती जा रही है, कहते हैं कि इसमें एंटीऑक्सीडेंट बहुत अच्छे होते हैं। तो ये किसका मॉडिफिकेशन है या किसका सिलेक्शन है, ये स्टेम प्लस फ्लावर दोनों का सिलेक्शन है, स्टेम प्लस फ्लावर दोनों का ही सिलेक्शन है जो ब्रोकली है। उसके बाद हम बात करें ब्रूसलस स्प्राउट जिसको आप मिनी केबेज के नाम से भी जानते हैं, और ये जनरली क्या है, जो स्टेम है उसमें जो लेटरल बड होती है या आप जिसको एक्सिलरी बड बोलते हैं, तो उसके, उससे इसका सिलेक्शन हुआ है। इससे क्या है, इसका सिलेक्शन हुआ है ब्रूसलस स्प्राउट का। अब बात बची केल, जिसमें आप पत्तियां खाते हैं, तो केल है वो किसका सिलेक्शन है? वाइल्ड जो मस्टर्ड है उसके लीफ का जो सिलेक्शन है वो क्या है? केल है। उसके जो लीफ का सिलेक्शन है वो क्या है? केल है। अब देखिए जितनी भी ये cole crops होती है ये क्रॉस पॉलिनेटेड होती है। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जैसे एलिएसी जिसको आप एमारिलिडिएसी बोलते हैं, ये भी क्रॉस पॉलिनेशन है, मतलब ये भी क्रॉस पॉलिनेटेड फैमिली है। एपीएससी जिसको आप अम्बेलीफेरी बोलते हैं, ये भी क्रॉस पॉलिनेटेड फैमिली है। कंपोजिटी या जिसको एस्ट्रेसी बोलते हैं, ये भी क्रॉस पॉलिनेटेड फैमिली है। कुकरबिटेसी क्रॉस पॉलिनेटेड फैमिली है। और वहीं पे अभी हम ब्रेसिकेसी की बात कर रहे हैं, तो ये ब्रेसिकेसी भी क्या है, क्रॉस पॉलिनेटेड फैमिली है। और इनके अंदर जो पॉलिनेशन होता है वो हनी बी से होता है। इनमें जो पॉलिनेशन होता है वो किससे होता है? हनी बी से होता है। इन पांचों फैमिली में जो पॉलिनेशन होगा वो हनी बी से ही होगा। पॉलिनाइजर कौन सा होगा? हनी बी होगा। अब जो कोल क्रॉप है ना, ये हाईली क्रॉस, जो cole crops है ये हाईली क्रॉस पॉलिनेटेड है। इनमें मोर देन 70% आपको क्या है, क्रॉस पॉलिनेशन देखने को मिलता है। अब इतने से ज्यादा अगर क्रॉस पॉलिनेशन देखने को मिलेगा तो अपने क्या बोल देंगे इन्हें, हाईली क्रॉस पॉलिनेटेड है वो बोल देते हैं। ठीक है, वैसे तो cole crops की अपने वन बाय वन बात करेंगे, वन बाय वन क्या है इनका अपने डिस्कशन करेंगे, <clears throat> लेकिन यहां पे मैं आपको थोड़ा सा इनका जनरल आइडिया बता देता हूं। कैबेज है, इसको हम बोलते हैं ब्रेसिका ओलेरेसिया वेराइटी कैपेटाटा, और जो इसका ओरिजिन है वो कौन सा, मेडिटेरियन रीजन, भूमध्य सागर। कैबेज, कॉलीफ्लावर, नोलकोल, कैबेज, कॉलीफ्लावर, नोलकोल, है ना, इनका जो ओरिजिन है वो कौन सा है, इनका ओरिजिन है वो है जी मेडिटेरियन रीजन, भूमध्य सागर, यानी इटाल, इटली के आसपास का। इवन जो रेडिश है वो भी क्रूसीफेरी का है, उसका भी ओरिजिन मेडिटेरियन रीजन है, मूली का। और उसके अलावा टर्निप, सलजम है, सलजम जो है उसका ओरिजिन भी कौन सा, मेडिटेरियन रीजन ही है। तो cabbage Brassica oleracea variety capitata Mediterranean region की है। सभी cole crops में क्रोमोसोम नंबर 18 है और ये डिप्लॉइड नेचर के ही है। और कैबेज में जो क्रॉस पॉलिनेशन होता है वो 73% होता है। और एडिबल जो पार्ट होता है, जो लीफ ओवरलैप होकर क्या है एक मॉडिफिकेशन बनाती है, उसको हम क्या बोल देते हैं, हेड बोल देते हैं। तो जनरली क्या है, जो कैबेज है उसमें एडिबल पार्ट होता है वो हेड होता है। Cauliflower Brassica oleracea variety botrytis, chromosome number 18, cross pollinated है, 70% क्रॉस पॉलिनेशन होता है, एडिबल पार्ट होता है वो कर्ड होता है। नोलखोल गांठ गोभी बोल देते हैं, कोलारबी बोल देते हैं, ब्रेसिका ओलेरेसिया वेराइटी गोनगोलोडस भी है और कोलोरापा भी बोल देते हैं। गोनगोलोडस भी बोला जाता है, कोलोरापा भी बोला जाता है। क्रोमोजोम नंबर सबका बता ही दिया है, इसमें ऑलमोस्ट क्रॉस पॉलिनेशन 91% होता है। वैसे सबसे ज्यादा क्रॉस पॉलिनेशन है वो स्प्राउटिंग ब्रोकली के अंदर देखने को मिलता है 95%, और दूसरे नंबर पे देखने को मिलता है नोलखोल में 91%। और नोलखोल में खाने योग्य जो भाग होता है, एडिबल पार्ट होता है, वो स्टेम नोब होता है, यानी तने की गांठ होती है, स्वेलन स्टेम भी बोल सकते हो, यानी फूला हुआ तना है वो भी आप इसे बोल सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें ब्रूसलस स्प्राउट की, तो ब्रेसिका ओलेरेसिया वेराइटी जिमीफेरा, और ये जो बोटेनिकल नेम है खुद ही आवाज लगा लगा के बता रहा है कि मेरा ओरिजिन है वो जर्मनी है। मेरा जो ओरिजिन है वो कौन सा है, जर्मनी है। क्रोमोजोम नंबर आपको बता दिए, इसमें क्रॉस पॉलिनेशन 72% होता है और इसमें एडिबल पार्ट को स्प्राउट्स बोलते हैं। वैसे आपको पता है तो ब्रूसलस स्प्राउट को मिनी कैबेज के नाम से भी जानते हैं। स्प्राउट स्प्राउटिंग ब्रोकली की अगर अपने बात करें तो इसका साइंटिफिक नेम है ब्रेसिका ओलेरेसिया वेराइटी इटालिका। ये खुद भी ओरिजिन बता रही है कि मेरा ओरिजिन है वो कौन सा है, इटली है। और इसमें सबसे ज्यादा cole crops में क्रॉस पॉलिनेशन 95% तक देखने को मिलता है। और इसमें फ्लावर बड खाई जाती है। क्या खाते हैं अपने इसमें, flower bud. Kale Brassica oleracea variety aciphylla, और इसमें जो क्रॉस पॉलिनेशन होता है वो 83% तक होता है। और इसमें लीफ खाई जाती है, वो भी कौन सी टॉप लीफ है वो खाई जाती है। तो ये जनरल इंट्रोडक्शन वाली बात है, एक साथ आपको क्रॉस पॉलिनेशन की बात कर दी है। आप सभी में देख रहे हैं कि मोर देन 70% क्रॉस पॉलिनेशन है, तो हम इसे क्या बोल देंगे, हाईली क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप्स है वो बोल देंगे। वैसे तो अपने cole crops one by one बात करेंगे और उनके वर्ड का मीन्स क्या आता है वो भी बाद में बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे साथ साथ में आपको बता देता हूं, कॉलीफ्लावर लेटिन वर्ड है, कैबेज फ्रेंच वर्ड है, नोलखोल है वो जर्मन वर्ड है, और ब्रोकली है वो है इटालियन वर्ड, वो है इटालियन वर्ड। ठीक है, अब देखो cole crops है, न्यूट्रिटिव वैल्यू अच्छी खासी होती है, इस बात में कोई डाउट नहीं है। हम बात कर लेते हैं न्यूट्रिटिव वैल्यू की। अगर हम न्यूट्रिटिव वैल्यू की बात करें तो लो कार्बोहाइड्रेट कंटेंट होता है, लो फैट होता है, लो कैलोरीज होती है। ठीक है, हार्ट पेशेंट और जो ओबेसिटी के पेशेंट होते हैं उनके लिए ठीक होती है। अगर हम बात करें तो minerals, proteins, vitamin A, vitamin C और विटामिन डी का ठीक सोर्स होता है, अच्छा सोर्स होता है। इसके अलावा जो cole crops होती है उनमें एंटी कैंसर प्रॉपर्टी के रूप में इंडोल थ्री कार्बोनिल होता है, इंडोल थ्री कार्बोनोल होता है। इंडोल थ्री कार्बोनिल सभी cole crops में होता है, लेकिन सबसे ज्यादा आपको कैबेज में देखने को मिलता है, यानी इनमें एंटी कैंसर प्रॉपर्टी देखने को मिलती है। उसके अलावा मशरूम, अगर पॉइजनस आप मशरूम खा लेते हैं तो उसके पॉइजन को कम करने के लिए कैबेज जूस है वो भी काम में लिया जाता है। इसमें जो फ्लेवरिंग और एरोमेटिक कंपाउंड होता है वो सल्फर कंटेंटिंग कंपाउंड होता है।
जो cole crops होती है इनके अंदर जो फ्लेवरिंग या जो एरोमेटिक कंपाउंड्स होता है वो सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड होता है। कॉलीफ्लावर में अलग, कैबेज में अलग, तो वो अपने आगे बात करेंगे। सभी क्रूसीफेरस के अंदर सिनिग्रीन होता है। सिनिग्रीन कम कॉन्सेंट्रेशन में अपनी लिमिट में है तब तो फ्लेवरिंग का काम करेगा, और एक्सेस क्वांटिटी के अंदर है तो वो एंटी न्यूट्रिशनल का काम करेगा, यानी एक विषाक्त पदार्थ है उसकी तरह क्या है, काम करता है। उसके अलावा इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट देखने को मिल जाते हैं, जैसे मैं बात करूं विटामिन सी, एस्कॉर्बिक एसिड है वो एंटीऑक्सीडेंट है, टोकोफेरोल विटामिन ई है थोड़ा बहुत, वो भी एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, कैरोटेनॉइड्स है वो भी एंटीऑक्सीडेंट है, आइसोथायोसाइनेट है ये भी एंटीऑक्सीडेंट है, और उसके अलावा इंडोल्स और फ्लेवेनॉइड्स है ये भी इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स है वो देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर आप कोल क्रॉप है वो एक्सेस अमाउंट में खा लेते हैं तो जो थायराइड ग्लैंड्स होती है उसमें स्वेलिंग आ जाती है, जिसकी वजह से अगर हम बात करें गोइटर यानी जो घेंगा या गलघोटू डिजीज है वो देखने को अपने को मिलता है। वैसे तो cole crops है वो सबसे बढ़िया सर्वाइव करती है स्लाइटली एसिडिक सॉइल के अंदर, लेकिन सेलाइन सॉइल जिसमें कैल्शियम ज्यादा है उसमें लगा दोगे तो आराम से लग जाती है, इसलिए हम कोल क्रॉप को कैल्सी cole crops बोलते हैं, है ना, कैल्सी cole crops कहते हैं, यानी चाक सॉइल में भी लग जाती है। हाईली क्रॉस पॉलिनेटेड ये आपको बात बता ही दी है। और जो जितनी भी cole crops है इनका एंसेस्टर ब्रेसिका ओलेरेशिया वेराइटी सिल्वेस्ट्रीज है, ये भी हमारा क्या है डिस्कस हो चुका है। अब अपने बात करें जो cole crops यानी कुछ लिटरेचर की बात कर लेते हैं। अगर हम लिटरेचर की बात करें तो एक बुक है cole crops जो किसने लिखी थी, न्यू हॉप ने लिखी थी। और जो ब्रेसिका ट्रायंगल, हालांकि प्लांट ब्रीडिंग के अंदर हम डिस्कस करते हैं इसको, और ये ज्यादा मस्टर्ड ग्रुप्स में ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, cole crops में ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखता है, लेकिन बात आ गई है तो जनरली क्या है, जो ब्रेसिका ट्रायंगल है वो 1935 में 1935 में आ, दिया था। किसने, नागा हेरू ने दिया था, जिनका सही नाम वू वू जांगचू है, वू जांगचू है, वू जांग चू है, ठीक है, वू जांगचू है। तो ये इनका ओरिजिनल नाम है, और इनके साथ ही इन्हें प्यार से क्या बोलते थे, यू भी बोलते थे, इसलिए इसे यू का ट्रायंगल बोलते हैं, और या फिर नागा हेरू का ट्रायंगल बोलते हैं, या वू जांगचू का ट्रायंगल बोलते हैं, जो कब दिया गया था, 1935 में। देखो इसमें क्या था, जो अलग अलग स्पीसीज थी उनके बीच क्रॉस करवाया गया, यानी इंटरस्पेसिफिक क्रॉस का ट्रायंगल है। दो स्पीसीज के क्रॉस से एक नई स्पीसीज तैयार हुई, जैसे ब्रेसिका नाइग्रा और ब्रेसिका ओलरेसिया से ब्रेसिका कैरिनियाटा तैयार हुआ, ब्रेसिका ओलरेसिया ब्रेसिका नेपस के क्रॉस से ब्रेसिका नेपस तैयार हुआ, ब्रेसिका रापा और ब्रेसिका ओलरेसिया के क्रॉस से ब्रेसिका नेपस तैयार हुआ, ब्रेसिका रापा और ब्रेसिका नाइग्रा के क्रॉस से ब्रेसिका जुनसिया तैयार हुआ। तो ये इंटरस्पेसिफिक क्रॉस का एक ट्रायंगल बना हुआ है, जिसे आप नागा हेरू या यू का ट्रायंगल या वू जांग चू का ट्रायंगल बोलते हैं, जो 1935 के अंदर है वो दिया गया था, ठीक है। इंटरस्पेसिफिक क्रॉस का एग्जाम्पल है।
नेक्स्ट अपने बात करें, देखो कुछ cole crops होती है, खास करके जो यूरोपियन cole crops होती है जो टेम्परेट रीजन की होती है। ये यूरोपियन और ट्रॉपिकल या यूरोपियन और इंडियन में क्या डिफरेंस होता है वो बात करेंगे। मैं आपको मोटा मोटा बता देता हूं। मोस्ट ऑफ जो कोल क्रॉप है वो टेम्परेट रीजन की है, शीतोष्ण जलवायु की है, ठीक है। कुछ एक है जो ट्रॉपिकल रीजन से भी ओरिजिनेटेड है, जिनको आप इंडियन टाइप्स बोल देते हैं या एशियाटिक टाइप बोल देते हैं या ट्रॉपिकल cole crops है वो बोल देते हैं। तो अब क्या है, जो टेम्परेट रीजन वाली है या यूरोपियन रीजन वाली है, इनके अंदर फ्लावर तभी आएंगे जब इनको चिलिंग टेम्परेचर मिलेगा। आपको पता है सभी टेम्परेट रीजन वालों का ये नेचर होता है कि उनमें जो फ्लावरिंग होती है वो तभी आती है जब उनमें एक चिलिंग टेम्परेचर के कुछ पीरियड्स उनको दे दिए जाए, अदरवाइज उसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। तो ये लो टेम्परेचर देने की वजह से उनमें फ्लावरिंग आती है, उसको वर्नेलाइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वर्नेलाइजेशन। कहने का मतलब क्या है, cole crops में सीड प्रोडक्शन के लिए वर्नेलाइजेशन की जरूरत होती है। अब जिन जिन में वर्नेलाइजेशन की जरूरत होगी उनका सीड प्रोडक्शन केवल और केवल टेम्परेट रीजन में ही होगा, यानी इन नॉर्थन इंडिया के अंदर ही होगा। अब जैसे जो इंडियन टाइप होगा जिसमें या ट्रॉपिकल टाइप्स होगा, उनका सीड प्रोडक्शन है वो आप प्लेन एरिया में भी कर सकते हैं। उनका सीड प्रोडक्शन है वो किसमें कर सकते हैं, आप प्लेन एरिया में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो सबसे ज्यादा चिलिंग रिक्वायरमेंट्स किसकी है, कैबेज की है। कैबेज की जो चिलिंग रिक्वायरमेंट है, वैसे तो चिलिंग टेम्परेचर होता है 7.2 डिग्री सेल्सियस से नीचे नीचे, but crop to crop vary कर जाता है। तो कैबेज में 4 से 10 डिग्री सेल्सियस चिलिंग टेम्परेचर देंगे, वो कितने वीक तक देंगे, 6 टू 8 वीक तक। ब्रूसलस स्प्राउट है, इसमें 4 to 10 degree Celsius temperature 4 to 6 weeks के लिए देना पड़ेगा, और नोल खोल में 7 to 10 degree Celsius 5 to 6 week के लिए देना पड़ेगा, तभी इनमें क्या होगी, फ्लावरिंग होगी, नहीं तो इनमें किसी प्रकार की फ्लावरिंग नहीं होने वाली है, ठीक है। तो ये देना ही पड़ेगा, यानी इनके अंदर सीड प्रोडक्शन करना है तो आपको टेम्परेट रीजन की तरफ है वो रुख करना ही पड़ता है। सभी cole crops में क्रोमोसोम नंबर आपको 18 बता दिया था, और फ्रूट टाइप जो होता है वो सभी क्रूसीफेरस में सिलिकुआ होता है। जितने भी क्रूसीफेरस होते हैं उन सब के अंदर जो फ्रूट टाइप होता है वो कैसा होता है, सिलिकुआ होता है, ठीक है। अब अपने क्या है, थोड़ी सी इनकी बोटनी की बात कर लेते हैं। इनफ्लोरेसेंस टाइप सभी में रेसिम होता है और येलो और व्हाइट कलर के फ्लावर्स देखने को मिलते हैं, जिनमें 4 पेटल और 6 स्टेमन्स देखने को मिलेंगे। 2 स्टेमन्स की हाइट जो स्टिग्मा होती है उससे कम होती है और 4 स्टेमन्स की हाइट होती है वो क्या है, स्टिग्मा से ज्यादा होती है। फ्लावर ज्यादातर प्रोटोगाइनस देखने को मिलते हैं, यानी फीमेल है वो पहले मैच्योर होता है और मेल है वो बाद में मैच्योर होता है। बाकी आपको पता है cole crops में आपको क्या सेल्फ इनकॉम्पेबिलिटी देखने को मिलती है। कौन सी सेल्फ इनकॉम्पेबिलिटी देखने को मिलती है, स्पेरोफाइटिक सेल्फ इनकॉम्पेबिलिटी है वो देखने को मिलती है। इस वजह से ये क्या होते हैं, हाईली क्रॉस पॉलिनेटेड होते हैं, ठीक है।
Anthesis, first opening of flower, फूल का पहली बार खिलना क्या कहलाता है? एंथेसिस। और जो स्टिग्मा होती है वो एंथेसिस के पांच दिन पहले और चार दिन बाद तक क्या कर सकती है? पोलन को रिसीव है वो कर सकती है, ठीक है। और ये क्रॉस पॉलिनेटेड है, पोलिनाइजर यहाँ पे कौन काम करता है? हनी बी है, ये पोलिनाइजर के रूप में काम करती है। अब अपने वन बाय वन क्या है जो cole crops है उस पर डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है अपना कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर का बोटेनिकल नेम है ब्रेसिका ओलेरेसिया, वेराइटी बोटरिटस। फैमिली बताई दी सबकी cole crops की ब्रेसिकेसी या क्रूसीफेरी है। ओरिजिन आपको cole crops में कॉलीफ्लावर, कैबेज, नोलखोल का मेडिटेरियन रीजन बताई दिया है। एडिबल पार्ट जो होता है वो कर्ड होता है, एडिबल पार्ट होता है वो कर्ड होता है। कॉलीफ्लावर का जो खाने वाला भाग होता है ना वो कर्ड दही की तरह दिखता है, तो ये कर्ड होता है, एडिबल जो पार्ट होता है। अगर हम न्यूट्रिएंट्स की बात करें तो विटामिन ए ठीक होता है इसके अंदर। विटामिन ए की बात करें तो लगभग इसमें मान लो कि 40, मान क्या लो होता ही है 40 इंटरनेशनल यूनिट इसमें विटामिन ए होता है। और विटामिन सी भी ठीक होता है। विटामिन सी की बात करें तो 70 मिलीग्राम्स विटामिन सी आपको इसमें देखने को मिलता है। प्रोटीन 2.4 ग्राम पर 100 ग्राम है, यानी प्रोटीन भी क्या है इसमें ठीक है। एनर्जी कम होती है, 31 किलो कैलोरीज होती है। उसके अलावा विटामिन बी टू थ्री भी कुछ न कुछ इसके अंदर देखने को आपको मिलता है, ठीक है। इंडिया के अंदर कॉलीफ्लावर इंट्रोड्यूस किया गया था इंग्लैंड से, और किसने किया था? डॉक्टर जेमसन ने किया था। और कब किया था? 1822 के अंदर किया था। यूरोप से इंट्रोड्यूस है, इंग्लैंड से इंट्रोड्यूस है, किसने किया था? डॉक्टर जेमसन ने किया था। और देखो मैंने बताया था सिनिग्रीन इसमें एक पॉइजनस या एंटी न्यूट्रिशनल कंपाउंड होता है। एरोमा जो आती है वो इसमें सल्फर कंपाउंड की वजह से आती है और कूल सीजन वेजिटेबल्स है, ठीक है। अगर अपने बात करें कि जो कॉलीफ्लावर्स है उसको कितनी कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, तो अगर देखा जाए ओरिजिन के आधार पर तो इनको सेवन कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया है। कॉलीफ्लावर है उसको ओरिजिन के आधार पर सेवन कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया। सबसे पहला है इटालियन या ओरिजिनल, जो वास्तव में जहां से कॉलीफ्लावर स्टार्ट हुआ, मेडिटेरियन रीजन, भूमध्य सागर, जिसको आप इटालियन भी बोलते हैं। और ये इसका जो ओरिजिन है वो मेडिटेरियन रीजन है। सिक्सटीन सेंचुरी के अंदर ही क्या है इसकी खेती होनी स्टार्ट हो गई थी। ये हाइट में क्या होती है, छोटी होती है, पत्तियां ज्यादा चौड़ी नहीं होती है, और जो कर्ड होता है उस पे भी पत्तियां हैं वो ढंग से फैली हुई नहीं होती है, इस वजह से इसका जो कर्ड होता है वो थोड़ा क्रीमिश कलर का होता है। कॉर्निस, इसका ओरिजिन इंग्लैंड में है और इसकी जो cultivation है नाइनटीन सेंचुरी के अंदर स्टार्ट हुआ। इसका कुछ ज्यादा डिस्कस देखने की जरूरत नहीं है। नॉर्थन जो ग्रुप्स है इसका ओरिजिन भी इंग्लैंड है और इसका cultivation भी नाइनटीन सेंचुरी में स्टार्ट हुआ। रोजकोप जो है इसका ओरिजिन फ्रांस है, इसका cultivation भी नाइनटीन सेंचुरी के अंदर स्टार्ट हुआ है। उसके बाद एंगेरेज जो एंगेरेज ग्रुप है ये फ्रांस का ओरिजिनेटेड है और इसका cultivation भी नाइनटीन सेंचुरी में स्टार्ट हुआ। अगला जो ग्रुप है दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो है यूरोफर्ट स्नोबॉल। यूरोफर्ट या स्नोफोर्ट है, इसका ओरिजिन जर्मनी और नीदरलैंड माना जाता है। एटीन सेंचुरी के अंदर इसका cultivation स्टार्ट हुआ, क्वालिटी वाइज सबसे बेस्ट है और इसका जो कर्ड होता है, इसका जो कर्ड होता है वो पूरी तरह से लीफ से प्रोटेक्टेड होता है, सनलाइट इसको लगती नहीं है, जिसकी वजह से मिल्की व्हाइट कर्ड्स होता है और मीडियम इसका फ्लेवर होता है। क्वालिटी वाइज सबसे बढ़िया जो होता है वो कौन सा होता है, ईरोफ्रट और स्नोबॉल ग्रुप होता है, ठीक है। इसकी जो cultivation स्टार्ट है वो एटीन सेंचुरी के अंदर हुआ है। नेक्स्ट है इंडियन कॉलीफ्लावर या फिर आप जिसको ट्रॉपिकल ग्रुप बोल देते हैं, इसका ओरिजिन कौन सा है, इंडिया है और इसका cultivation है वो नाइनटीन सेंचुरी के अंदर है वो स्टार्ट हुआ है, ठीक है। और इसका प्रोडक्शन थोड़ा कम ही है और इसका जो कर्ड होता है वो प्रोटेक्टेड नहीं होता है, सनलाइट सीधी पड़ती है, जिसकी वजह से क्या है इसके कर्ड का कलर है वो लाइट क्रीमिश कलर है वो देखने को मिलता है। कैसा कलर देखने को मिलता है, लाइट क्रीमिश कलर है वो देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये सात ग्रुप के अंदर जो कॉलीफ्लावर है इसका क्लासिफिकेशन किया था स्वरूप और चटर्जी ने। कब किया था, नाइनटीन सेवेंटी टू ने, नाइनटीन सेवेंटी टू में। अब आपसे पूछ ले कि ओरिजिन के आधार पर जो कॉलीफ्लावर है उसका क्लासिफिकेशन किसने किया था, स्वरूप, स्वरूप और चटर्जी ने किया था। किसने किया था, स्वरूप और चटर्जी ने किया था। स्वरूप और चटर्जी ने कब किया था, नाइनटीन सेवेंटी टू के अंदर सात भागों में इसका क्लासिफिकेशन है वो किया था। नेक्स्ट अपने बात करेंगे क्लाइमेट की, तो नेक्स्ट अपने देखते हैं क्लाइमेट सॉइल रिक्वायरमेंट्स की।